हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहे हूं इंस्टंट माउथ मेल्टिंग बेसन की बर्फी की बहुत यह दा टेस्टी और असान रेसिपी आपने मैं देगी बर्फी और खोए की बर्फी कई बार जाधा कैने लगेगा तो चलिए बेसन की बर्फी बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले यहाँ पे हम डालीगे एक चमज घी घी जैसे इसमें जैगा एक स्वेस्डव सरा में सॉ करके बताऊंगे यानि की चीनी का चाश्मी बनाने का सारी चीज़े एक ही चीज का टोरी से में मेजर करूंगी जिससे आपको आसानी हो और यह देखे हमने थोड़ा सा भून लिया है अब हम यहां पर दो चमच घी और डाल देंगे और यहां पर बस इसके बाद हमें घीनी ड करेंगे तब ही आपकी बर्फी एकदम बढ़िया बनेगी और यह देखिए टैक्शर एकदम बढ़िया हो गया देखिए दाना दाना लग हो गया बेसं को यह अच्छी से भून चुका है अब इसमें जाएगी बारे कट हुए बादाम और इसके बाद मैं यहां डाली हो घर लिया है बेसं और खरबुजी के वीज एकदम बढ़िया से मिल गया है और तयार है अब हम इसे रखते हैं साइड में यहां पे कढ़ाई में डालेंगी एक कटोरी दूद इसके पाद इसमें जाएगा दो चमच मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर को अच्छे से हम मिला देंग जिससे कि यह एकदम evenly mix हो जाए इसमें lumps ना आए मिल्क पाउडर से बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा हमारी बर्क्रीमी से लिए मैंने यहां पे थोड़ा सा मिल्क पाउडर को हमने दूद में mix कर लिया है अब इसमें जाएगा थोड़ा सा condensed milk तो यहां पे दो चमच हम condensed milk हम इसमें चीनी का कम यूज़ करेंगे क्योंकि हम यहां पे condensed milk यूज़ करें जिसमें already sugar होती है इलाची डाल देंगे इसके पाद डाल देंगे दो पिंच यलो फूड कलर आप अगर फूड कलर स्किप करना चाहते हैं नहीं डालना चाहते तब आप मढ़ डाले लेकर अगर एक कटोरी ही डालने चाहिए अगर आपको milk powerless में यूज़ नहीं करना है और condensed milk मैंने दूनों चीज़े यूज़ की जिरी थोड़ी से चीनी की quantity घटा दिये अच्छे से मिलाएंगे और एक boil आने देंगे और यह देखे इसमें एक boil आ चुका है अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सपका आ लेंगे तब यह थोड़ा जथेक हो जाएगा अपने आप कढ़ाई को छोने लगेगा बस उस स्टेज तक हमें से चलाते रहेंगे यही एकदम perfect consistency होती है और यह देखे यह कढ़ाई को छोने लगा एकदम बढ़िया consistency आ चुकिए अब हमारी बर्फी अच सकी आपने देखा हमने तोरंधी से ट्रांस्पर कर दिया अच्छे से चिकना करेंगे और इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे थोड़े से च्यॉप्ट की हुए ड्राइपूर्स यहां पर मैं बादाम डाल दियू आप बादाम पिस्ता दोनों भी डाल सकते हैं दबा द रही हो वैसे भी आप कट कर सकते हैं चाहे तो आप इसे डाइमंड शेप का कट करें जैसे कि कतली बनती है बिल्कुल वैसे ही अब मैं आपको निकाल की दिखा देती हूं तो यह देखें एकदम इंस्टंट बनने वाली बेसं की बरफी एकदम तयार है और पीस देखें एक आपको इसमें बहुत कम घी चाहिए और नहीं इसमें हमने कोई मावा अगयरा का यूज किया इंदम परफेक्ट हमारी बेसं की बरफी बनी तो फ्रेंड्स आप मेरी ट्रिक्स का यूज करके बेसं की बरफी घर में जरू बनाएगा आपकी फैमिली में सब बहुत यह तो बेस्ट रेसिपी है तो आप एक बर यह बर पी जरूर ट्राय करें और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई तो प्लीज आप वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो का अपने फैमिली और फ्रेंड्स के शेयर करना ना बूलें तो मिलते हैं नेक्स